आप सभी का हमारे YouTube channel working thoughts में स्वागत है। आज इस वीडियो में रीजनिंग के सेट नंबर फाइव को डिस्कस करेंगे। इसमें टोटल दस प्रश्न है और पहला क्वेश्चन है find the number of triangles in the given figure. इस टाइप का हमको एक फिगर दे दिया जाएगा। इसमें या तो नंबर ऑफ़ स्क्वायर्स निकालना है या तो नंबर ऑफ़ ट्रायंगल्स या नंबर ऑफ़ रेक्टेंगल्स, ऐसा करके निकालने कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन में हमको number of triangles find out करना है। तो सबसे पहले एक स्क्वायर में देखते हैं। इस टाइप का अगर हमको स्क्वायर रहे, ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस टाइप के शेप में छः ट्रायंगल्स हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि छः गुने दो डायरेक्टली हो गया बारह, यानी पूरे स्क्वायर्स में बारह ट्रायंगल हमको मिलेंगे। इस ट्रायंगल में देखते हैं, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, और एक परपेंडिकुलर है। तो इस टाइम में क्या होता है कि जैसे एक हो गया और दो हो गया, ठीक है, इन दोनों को ऐड कर देंगे, टू प्लस वन थ्री, यहाँ थ्री ऐड कर देते हैं इसमें टोटल। अगर इस शेप में रहे एक ट्रायंगल है, उसमें एक परपेंडिकुलर एक डाला हुआ है, तो एक और दो ऐड कर देंगे। जितना परपेंडिकुलर होगा उसमें अगर तीन गो होगा तो एक दो तीन लिख देंगे और सबको ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर क्या है, एक ट्रायंगल है, इसमें वन और टू को ऐड कर देंगे, यहाँ कितना आ जाएगा फिफ्टीन। इस फिफ्टीन अलावे दोनों को जब एक स्क्वायर और इस ट्रायंगल को ऐड करेंगे तो इसमें ये फिगर मिलेगा, ये एक ट्रायंगल यहाँ वाला और दूसरा ट्रायंगल यहाँ वाला, तो फिफ्टीन प्लस टू हो गया सेवनटीन। तो अगर पूरे फिगर में नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने हैं, सत्रह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर सीरीज़ का, फाइंड द नेक्स्ट नंबर. तो ये एक नंबर सीरीज़ का क्वेश्चन है। तो इस सीरीज़ में एक पैटर्न दिया हुआ है, उस पैटर्न को हमको फाइंड आउट करना है। जैसे इसमें देखते हैं कि जीरो और सेवन को ऐड करते हैं तो सेवन आता है, सेवन और सेवन को ऐड करते हैं तो फोर्टीन आता है, फोर्टीन और सेवन को ऐड कर देते हैं ट्वेंटी वन, फोर्टीन और ट्वेंटी वन को थर्टी फाइव, यानी कि दो नंबर को अगर पहले दो नंबर को ऐड करेंगे तो उसका नेक्स्ट नंबर जो है दोनों का एडिशन होगा। उसी तरह हम क्या करेंगे कि नाइन्टी वन, वन फोर्टी सेवन को ऐड करेंगे तो ये क्वेश्चन मार्क के जगह में जो होगा वो आ जाएगा one forty seven plus ninety one, आठ कितना हो गया तेईस, दो सौ अड़तीस। तो option number C is the correct answer. Next question है कि select the missing number from the given responses. इस टाइप के क्वेश्चन में जो है एक पैटर्न इसमें भी दिया रहता है और हमको जो क्वेश्चन मार्क है उसके जगह में क्या होगा ये फाइंड आउट करना है। तो पहले देखते हैं इसमें पैटर्न क्या है, पंद्रह सत्रह आ गया यानी इसमें दो इंक्रीज़ हो गया, सत्रह से इक्कीस हो गया इसमें चार इंक्रीज़ हो गया, इक्कीस से उनतीस हो गया यानी कि इसमें आठ इंक्रीज़, इसमें कितना सोलह इंक्रीज़। तो एक पैटर्न मिल रहा है कि दो चार आठ सोलह सबका दोगुना, दो का दोगुना चार, चार का दोगुना आठ, आठ का दोगुना सोलह और सोलह का दोगुना कितना होना चाहिए, यहाँ पर बत्तीस ऐड करेंगे तो ये नंबर आना चाहिए। लेकिन यहाँ तो इतना नंबर नहीं है, छोटा है, तो यानी कि क्या करना होगा हमको।
इसमें दो है, इसमें चार था, इसमें आठ था, इसमें सोलह था। तो मान लेते हैं यहाँ एक्स हो जाएगा और यहाँ मान लेते हैं एक ऐड करेंगे, तभी पैटर्न हो जाएगा, एक का दो गुना दो हो गया, दो का दो गुना चार, ये हो गया। तो हम क्या करेंगे, एक्स प्लस वन होना चाहिए पंद्रह, तो कितना करें, चौदह अगर एक्स के जगह में होगा तो पंद्रह। तो option number C is the correct answer. Next fourth number जो है क्वेश्चन सिलोलिज्म का है। इसमें कह रहा है कि ऑल सिटीज़ आर टाउन, सभी सिटी क्या है, टाउन है। तो सिटी के अंदर में टाउन को बना देंगे, टी लिखेंगे। फिर क्या हो जाएगा कि सम सिटीज़ आर विलेजेस, तो कुछ विलेज का पार्ट सिटी में जाएगा, ठीक है। तो कंक्लूजन कर रहा है कि ऑल विलेजेस आर टाउन्स, सभी विलेज जो है क्या है, टाउन है। तो विलेज का जो ये पार्ट होता है, ये पार्ट, ये तो टाउन के अंतर्गत नहीं आता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है पहला कंक्लूजन क्या है, गलत है। अगर विलेज का ये पार्ट भी टाउन के अंदर आ जाता तो सभी विलेज जो होता है क्या होता है, टाउन हो जाता। नेक्स्ट हम देखते हैं second, no village is a town, ये तो ऐसे ही गलत हो गया, क्योंकि एक बात याद रखना है इसमें कि अगर स्टेटमेंट मेरा पॉजिटिव रहे तो कंक्लूजन कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। कंक्लूजन नंबर टू भी गलत है। तीसरा कंक्लूजन देखते हैं, some villages are town, some villages are town, और विलेज का ये पार्ट जो होता है ये टाउन में आता है, यानी option number conclusion number three is the right answer, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है ओनली कंक्लूजन थ्री फॉलोज, यही option number A is the correct answer. Next question, by which number the merit placed person who are not graduate represented है। इसमें क्या होता है, एक डायग्राम दिया रहता है और डायग्राम में कुछ नंबर होता है, उससे ये निकालना होता है। तो देखते हैं, पहले मेरिट को यानी सर्कल से रिप्रेजेंट किया हुआ है, मेरिट को सर्कल से रिप्रेजेंट किया हुआ है, ग्रेजुएट को रेक्टेंगुलर से और प्लेस्ड को क्या है एक हेक्सागोन से रिप्लेट किया हुआ है। तो हम देखते हैं मेरिट प्लेस्ड, पहले मेरिट प्लेस्ड पर्सन कौन है, यानी कि मेरिट प्लेस्ड पर्सन यानी ये दोनों जो सर्कल और हेक्सागन दोनों में है, तो सर्कल और हेक्सागन में कौन है, एक और पाँच है, ठीक है। ये तो मेरिट प्लेस्ड पर्सन हो गया। यहाँ पर और कर हु आर नॉट ग्रेजुएटेड और ग्रेजुएट को रेक्टेंगल से, तो वन मेरा जो है रेक्टेंगल में आता है, यानी कि ये कौन है, मेरिट प्लेस्ड ग्रेजुएट है एक, लेकिन फाइव जो है रेक्टेंगल नहीं आता है, इसलिए option number five is the correct answer. ये कौन हो गया, merit placed but not graduated. Next question है, ये स्टेटमेंट कंक्लूजन का प्रश्न है। स्टेटमेंट में कह रहा है कि this book Z is the only book which focuses its attention to the problem of poverty in India between 1950 to 1980। इसमें कह रहा है एक बुक है जेड, वो जो है 1950 लेके से 1980 तक का पॉवर्टी का प्रॉब्लम को सिर्फ यही बुक दिखाता है। कौन सा बुक, जेड बुक के बारे में कहा जा रहा है। यहाँ कंक्लूजन कहता है कि there was no question of poverty before 1950, यानी कि 1950 के पहले मेरा कोई भी पॉवर्टी का प्रॉब्लम नहीं था। तो ऐसा इस स्टेटमेंट से कुछ शो नहीं हो रहा है। स्टेटमेंट में ऐसा कंक्लूजन नहीं निकलता है कि 1950 के पहले का कुछ किया हुआ है।
तो दो नंबर का अगर ऑप्शन देखें तो no other book details with poverty in India during 1950 से 1980। इसमें कह रहा है कि 1950 से 1980 के बीच का जो है केवल यही बुक है जेड जो डील करता है, इसके अलावा कोई भी बुक नहीं है। क्योंकि यहाँ ओनली बुक है तो इससे कंक्लूजन पता चल जाता है केवल जेड ही बुक है, इसके अलावा कोई भी दूसरा बुक नहीं है। तो option conclusion number two is the correct answer, यानी option B is the correct answer, only conclusion two follows. Next जो है डायरेक्शन बेस्ड प्रॉब्लम है। कह रहा है is one metre to the north of B. अगर ये देखें तो ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। तो अगर हम यहाँ देखें तो क्या कह रहा है कि बी के नॉर्थ में ए है, यानी बी अगर यहाँ हो गया, ए ऊपर हो गया, नॉर्थ कितना पे है, वन मीटर पे है। दूसरा हो गया कि B who is two metre north of F, F के नॉर्थ पर दो मीटर पर बी है, यानी एफ इधर होगा और बी ऊपर होगा, ऊपर साइड में नॉर्थ है, ये कितना है, दो मीटर है। फिर क्या बोल रहा है कि E is five metre to the east of A, यानी ई जो है पाँच मीटर है इसका, ईस्ट का। ई जो है ए के ईस्ट में पाँच मीटर है, ई हो गया पाँच मीटर है। अब चूँकि बोल रहा है कि and D is to the south east of B, south east of B कौन सा हो गया, इस एरिया में कहीं भी होगा मेरा डी होगा, D is to the south east of B and is line with F at a distance of पाँच मीटर, और एफ के सीधा में है पाँच मीटर में, तो हम कह सकते हैं, ठीक है, यहाँ हो गया डी, ये भी है पाँच मीटर, चूँकि ए से ई पाँच मीटर है और एफ से डी भी पाँच मीटर है, तो ई और डी सीधा सीधी हो जाएगा, यानी डी के नॉर्थ में कौन हो जाएगा, ई हो जाएगा, और चूँकि ये ए और एफ के समांतर तो ये डिस्टेंस भी कितना हो जाएगा, इस डिस्टेंस के बराबर हो जाएगा, यानी कि थ्री, यानी कि कितना हो जाएगा, three metre north is the correct answer. Next question है find the odd word letters number pair from the given alternatives. हम देख रहे हैं टेंपल हो गया, मॉस्क्यू हो गया, चर्च हो गया, यानी कि मंदिर हो गया, मस्जिद हो गया और चर्च हो गया, ये तीनों पूजा करने वाले स्थान हैं। लेकिन वर्कशिप जो है ये पूजा को ही, यानी ये ऑड हो गया ऑप्शन नंबर बी। ये पूजा करने वाला स्थान कौन कौन से हैं, टेम्पल, मॉस्क्यू और चर्च, ये पूजा करने वाले स्थान है, लेकिन ये पूजा करने को ही, इसलिए ये डिफरेंट है, ये पूजा करने का स्थान नहीं है, पूजा ही है। अब आते हैं arrange the following words as per the order in dictionary. चूँकि देखते हैं कि डिक्शनरी से, एक डिक्शनरी के ऑर्डर से कौन सा तीनों को कैसे सजाएंगे। हम देखते हैं P A P A P A सब में है, यानी कि पी ए जो है तीसरा वाला पहले होगा, यानी ये दो ऑप्शन तो दोनों ख़त्म हो गया। अब यानी एक या चार दूसरे स्थान पर आएगा, तो एक और चार में पी ए के बाद हटा लेते हैं, तो अगर चार नंबर में देखें तो पी ए के बाद एन है और पहला में आर है, तो कौन सा डिक्शनरी पहले आएगा, आर की एन, आर की एन आएगा, एन आएगा, तो चार नंबर पहले हो गया, तो option number B is the correct answer, four two one two. और सब देखने का तो ज़रूरत ही नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि introducing a lady, a lady said she is the only daughter of Mohan's grandfather who is my husband's father, how does the lady related to herself with the introducing lady. यहाँ पर दो लेडी के बारे में बात किया गया। मान लो एक लेडी जो इंट्रोड्यूस कर रही है और एक लेडी जिसको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। मान लो इंट्रोड्यूसिंग ए लेडी, इस लेडी के बारे में एल वन है और जो लेडी कह रही है उसको मान लेते हैं एल टू, ठीक है। अब सी जो है किसके लिए प्रयोग हुआ है, ये हो गया एल वन के लिए प्रयोग हुआ है, ये एम जी है, मोहन्स ग्रैंडफादर। इसकी बेटी कौन हो गई, एल वन हो गई, ठीक है। एल टू का हस्बैंड हो गया, ये एल टू का हस्बैंड हो गया, उसके फादर ये हो गए, यानी एल वन और एल टू का हस्बैंड जो है वो कौन हो गया, भाई बहन हो गया आपस में। ये दोनों जो होता है कौन हो गया, भाई बहन हो गया। एल वन एल टू के बीच में ननद भौजाई का रिलेशन होगा, ननद भौजाई का रिलेशन होगा, यानी एल वन जो एल टू कौन होगा, सिस्टर इन लॉ होगा। Option number D is the correct answer.